नमस्कार दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने आपको रेहला से जुड़ी संपूर्ण जानकारियां बताई थी। इस कहानी में मैं आपको गढ़वा जिला के मझिआंव प्रखंड के बारे में बताऊंगा। मझिआंव के प्रशासनिक व्यवस्था से लेकर यहां स्थित खूबसूरती का दर्शन कराऊंगा। यदि आप मझिआंव प्रखंड के हैं या इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और साथ ही गढ़वा जिला और इसके आसपास से जुड़े अनोखी कहानी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए गढ़वा जिला पर बना यूट्यूब चैनल गढ़वा दृष्टि को सब्सक्राइब जरूर करें। झारखंड राज्य के गढ़वा जिला मुख्यालय से बाईस किलोमीटर दूर है मझिआंव प्रखंड। कोयल नदी के किनारे बसा मझिआंव हरा भरा वादियों के साथ गढ़वा जिला के कांडी, बरडीहा, विशुनपुरा और मेराल प्रखंड से घिरा क्षेत्र है। मझिआंव विश्रामपुर विधानसभा क्षेत्र में आता है। यहाँ के वर्तमान विधायक रामचंद्र चंद्रवंशी जी हैं। प्रखंड में करीब बयालीस गांव है और नौ ग्राम पंचायत। प्रखंड का मुख्य बाजार प्रखंड कार्यालय और थाना मझिआंव टाउन में ही है। मझिआंव टाउन नगर पंचायत में आता है। नगर पंचायत के अध्यक्ष सुमित्रा देवी और उपाध्यक्ष सुनीता देवी जी हैं। नगर पंचायत में बारह वार्ड हैं। यह थी यहाँ की विधि व्यवस्था। अब मैं यहाँ की स्पेशल चीज़ों का दर्शन कराऊंगा। मझिआंव में स्थित है कुछ मंदिरें जहाँ आप दर्शन और घूमने को आ सकते हैं। इनमें से सबसे पहला है कुट्टी का मंदिर। मंदिर में राधा कृष्ण की प्रतिमा स्थापित है। हर मंगलवार को श्रद्धालु अपनी आस्था के साथ मंदिर दर्शन करने को आते हैं। मंदिर परिसर में रामनवमी और जन्माष्टमी में भारी भीड़ लगती है। काली मंदिर, इस मंदिर में मां काली और भगवान शिव की प्रतिमा स्थापित है। यहाँ चैत नवमी में भीड़ लगती है। मझिआंव का दुर्गा बाड़ी मंदिर परिसर में दशहरा के समय दुर्गा पूजा का भव्य आयोजन किया जाता है। शिव वाला मंदिर, यहाँ भगवान शिव की पूजा सावन और शिवरात्रि में बहुत ही धूमधाम से की जाती है। यहाँ सभी समुदायों के लोग अपने त्योहारों को बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं। कोयल नदी के किनारे होने वाले छठ पर्व बहुत ही खास है। छठ के साथ रामनवमी, दशहरा, जन्माष्टमी और मुहर्रम भी बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। प्रखंड मुख्य बाजार में हर एक बुधवार को बाजार लगता है, जिसमें आसपास के गांवों से लोग खरीद बिक्री करने को आते हैं। बच्चों की शिक्षा के लिए Mukhdev college, Chandravanshi college, R K P S और गवर्नमेंट स्कूल जैसे संस्थान हैं। मझिआंव को दूसरे जगहों से जोड़ने की बात करें तो यहां से रांची के लिए बस उपलब्ध है और रेल सफर से यात्रा करने के लिए कोयल नदी पार करके उटारी रोड रेलवे स्टेशन जाना पड़ता है। कोयल नदी पर बना यह पुल आकर्षक का केंद्र तो है ही, साथ में यात्रियों के लिए काफी सुविधाजनक है।
गढ़वा जिला का बड़ा पर्यटक स्थल सतबहिनी झरना और मंदिर को देखने के लिए लोग इसी रास्ते से होकर कांडी को जाते हैं। मझिआंव टाउन से करीब पाँच किलोमीटर दूर स्थित है बीरबंधा डैम, जहां आसपास के लोग घूमने के लिए आते हैं। यह थी मझिआंव की कुछ जानकारियां। यदि मेरी यह वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दें। मझिआंव से जुड़ी जानकारी को अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और साथ ही इस तरह के महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल गढ़वा दृष्टि को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर इस तरह की और भी जानकारियां हैं जिसे आप देख सकते हैं।